Hello everyone, I am Riddhi you watching Sky Is The Limit. एक प्रॉब्लम बहुत दिनों से स्टूडेंट्स मुझे बोल रहे थे, भैया ये प्रॉब्लम हम लोग फेस कर रहे हैं। क्या प्रॉब्लम? हम लोग जब कोई भी इंस्टीट्यूट में या फिर कॉलेजेस में या फिर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने जाते हैं तो हम लोगों का जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है, मार्कशीट है, सर्टिफिकेट है, वो यूनिवर्सिटी से या फिर इंस्टीट्यूट से रख लिया जाता है। तो इसके विरुद्ध कोई भी स्टेप नहीं लिया जाता और हम लोगों का जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो कोई इंस्टीट्यूट के पास या फिर यूनिवर्सिटी के पास रह जाता है, हम लोगों को नहीं मिलता है जब तक हम लोग वो इंस्टीट्यूट से पास आउट नहीं होते हैं। ये एक प्रॉब्लम। सेकंड, जो यूनिवर्सिटी एग्जाम लेके प्रॉब्लम चल रहा है उसके बारे में भी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देना है। तो ये प्रॉब्लम से कैसे ugc एंड aicte एक बहुत ही बढ़िया स्टेप लिए हैं और वार्न किए हैं हर एक यूनिवर्सिटी को, क्या बोला जा रहा है aicte एंड ugc की तरफ से हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। और एक केस चल रहा है तेलंगाना हाई कोर्ट पे, किसके लिए चल रहा है वो भी हम लोग इस वीडियो पे जानेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है हर एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के लिए, वीडियो को अंत तक मस्ट देखना। और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको हर एक university update time to time मिलते रहेंगे। तो चलिए ज्यादा समय न लेते वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि तेलंगाना हाई कोर्ट का कौन सा केस का बात मैं कर रहा था जो कि स्टूडेंट्स को जानना चाहिए। आपको पता है कि ugc की तरफ से ये बोल दिया गया है, जो कि नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे बोला गया है कि विद इन थर्टी सितंबर हर एक यूनिवर्सिटी को एग्जाम ले लेना है। उसके अकॉर्डिंग ही Jawaharlal Nehru university of technology जो है JNTU of Hyderabad preparation कर रहे हैं कि 16 सितंबर से वो लोग एग्जाम ले सके और कंप्लीट कर सके अपना काम। इसके रिलेटेड जो स्टूडेंट्स है JNTU का, Jawaharlal Nehru university of technology का, वो इस टाइम के अंदर तेलंगाना हाई कोर्ट पे जा रहे हैं, जो कि ऊपर वाला आप बोल सकते हैं जो पैरा है वहाँ पे लिखा है, आप देख सकते हैं। The JNTU's move comes at a time when a petition related to this issue is pending in the High Court of Telangana. A petition was filed by, uh, arguing HC to cancel examination for undergraduate and postgraduate courses and thereby promote students in view of COVID-19 pandemic. जहां पे तेलंगाना हाई कोर्ट पे ऑलरेडी एक केस चल रहा था, स्टूडेंट्स केस किए थे फाइनल ईयर एग्जाम को लेकर under graduate and post graduate courses का, वहां पे फिर से JNTU के जो मूव है वो फिर से गए हैं, आप बोल सकते हैं तेलंगाना हाई कोर्ट पे। मतलब तेलंगाना हाई कोर्ट पे फिर से केसेस जा रहे हैं हर एक यूनिवर्सिटी के तरफ से। अभी हो सकता है और भी हाई कोर्ट पे फ्यूचर में और भी केसेस जाएं, मतलब स्टूडेंट्स अभी भी स्टॉप नहीं हुए हैं, वन बाय वन केसेस बढ़ते ही जा रहे हैं, वन बाय वन केसेस किया जा रहा है डिफरेंट हाई कोर्ट्स पे एंड सुप्रीम कोर्ट पे ऑलरेडी केस चल रहा है, आपको पता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट था, मैंने सोचा आपको देना चाहिए। अब चलिए पहले aicte से क्या बोला जा रहा है, जो जो इंस्टीट्यूट से, जो जो यूनिवर्सिटी से आप बोल सकते हैं जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो स्टूडेंट्स से लेके रख लिया जा रहा है अपने पास, वो सब इंस्टीट्यूट के लिए जो टेक्निकल इंस्टीट्यूट है उनके लिए aicte की तरफ से क्या बोला जा रहा है आपके सामने मैं आपको दिखा रहा हूं। Strict action warned. AICTE, the technical education regulator, had said that the institute retains the certificates of teachers and to students. It was noted that it was against the norms and warned of strict action. जो जो यूनिवर्सिटीज अपना सर्टिफिकेट, जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट है स्टूडेंट्स का एंड टीचर्स का, रख रहे हैं उनके पास, उनको नहीं दे रहे हैं, तो वो सब आप बोल सकते हैं यूनिवर्सिटीज एंड उन वो सब टेक्निकल कॉलेजेस को स्ट्रिक्ट एक वार्निंग दिया जा रहा है कि ये जो नॉर्म्स है उसके अगेंस्ट है, आप ये नहीं कर सकते। कोई भी टीचर का या फिर स्टूडेंट्स का ओरिजिनल डॉक्यूमेंट अपने पास आप नहीं रख सकते जब तक वो स्टूडेंट्स या फिर टीचर आपके साथ लिंक्ड है। तो ये यहाँ पे क्लियरली बोला गया है हर एक टेक्निकल आप बोल सकते हैं एडुकेशन जो है, एडुकेशन कॉलेजेस बोलिए, यूनिवर्सिटीज बोलिए, जो जो इंडिया के अंदर है सभी के लिए ये बोला गया है। अब फर्दर जो और इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि टेक्निकल इंस्टीट्यूट नहीं है, प्रोफेशनल कोर्स के लिए नहीं है, नॉर्मल जनरल कोर्स के लिए है, तो उनके लिए देख सकते हैं ugc का सेक्रेटरी रजनीश जैन ने क्या बोला। ugc secretary Rajnish Jain said that, आप देख सकते हैं यहाँ पे बोला गया है, in a notification ugc secretary Rajnish Jain said that it has come to know his notice that at the time of issuing contracts to many universities and college, teachers will uh, teacher collect the original academic certificates, mark sheets, etc and then keep these documents with them. तो इसको लेके बोला गया है कि हम लोगों के पास ये बार-बार नोटिस आ रहा है, हम लोगों को बार-बार पता चल रहा है, हम लोग ये नोटिस कर रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे यूनिवर्सिटी है, बहुत सारे ऐसे कॉलेज है जो अपने टीचर से या फिर स्टूडेंट से जो ओरिजिनल एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स है, सर्टिफिकेट्स है, मार्कशीट्स है, वो अपने पास रख रहे हैं और उनको तब तक वापस नहीं कर रहे जब तक वो उनके साथ अनलिंक्ड नहीं होते। मतलब जब तक उनके साथ वो आप बोल सकते हैं लिंक्ड है, तब तक उनका जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है, एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स हो गया, सर्टिफिकेट्स हो गया, मार्कशीट हो गया, वो कॉलेज या फिर कॉलेज अथॉरिटी या फिर यूनिवर्सिटी अथॉरिटी अपने पास रख रहे हैं, जिसका कड़ी निंदा किया गया है आप बोल सकते हैं ugc और यहाँ पे aicte की तरफ से। aicte की तरफ से तो वार्न भी किया गया है वो सब यूनिवर्सिटीज, टेक्निकल यूनिवर्सिटीज और, अ, ugc की तरफ से भी बोला गया है कि हम, हम लोगों के सामने ये आ रहा है, आप लोग इसको डेफिनेटली चेंज कीजिए। तो अभी ugc एंड aicte की तरफ से स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जा सकता। तो कोई भी इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी अगर ये कर रहे हैं तो उनको डेफिनेटली अपना रूल्स चेंज करना पड़ेगा। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स टीचर्स का या फिर स्टूडेंट्स का वो नहीं रख सकते अपने पास, उनको जेरोक्स रखना पड़ेगा या फिर आप बोल सकते हैं कलर प्रिंट आउट भी हो सकता है। तो ये सब वो रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेल्फ अटेस्टेड हो सकता है साइन करके, ये इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट्स है जो उनको फ्यूचर में भी लग सकता है, उनको फ्यूचर में भी काम आ सकता है, वो स्टूडेंट को या फिर टीचर को, ये सब डॉक्यूमेंट्स अपने पास नहीं रख सकते कोई भी यूनिवर्सिटी या फिर कोई भी इंस्टीट्यूट। ये क्लियरली बोला गया है ugc एंड AICTE के तरफ से इंडिया का हर एक टेक्निकल या फिर non technical university and colleges के लिए। अब स्टूडेंट्स के लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बोलना चाहूँगा। देखिए, जो जो स्टूडेंट्स मेरे चैनल में हैं, जो जो स्टूडेंट मेरे चैनल में नए आ रहे हैं, उनको लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट दे देता हूं। देखिए, आपको भी अगर कोई इंस्टीट्यूट में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स मांगा जाए तो मैं बोलूँगा डेफिनेटली उनके साथ एक कंसल्ट कीजिए, उनके साथ बात कीजिए कि किस बेसिस पे आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स मांग रहे हैं और वहाँ पे अटेस्टेड देने के लिए बोल रहे हैं। क्योंकि बहुत सारे टाइम में ये भी होता है कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स में कॉलेजेस या फिर यूनिवर्सिटी से अटेस्टेड किया जाता है। अटेस्टेड हो जाने के बाद वो डॉक्यूमेंट आप फ्यूचर में और किसी जगह पे नहीं दिखा पाएंगे, वो कॉलेजेस या फिर यूनिवर्सिटी के अलावा। तो मैं बोलना चाहूँगा डेफिनेटली आपका डॉक्यूमेंट्स जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है उसको अपने पास ही सेफ एंड सुरक्षित रखिए, क्योंकि वो आपका फ्यूचर में भी बहुत ही काम में आने वाले हैं। जो कॉलेजेस में, जो यूनिवर्सिटी आप में आप एडमिशन लेंगे पीजी के लिए या फिर यूजी के लिए, मैं बोल रहा हूँ, या फिर ऑलरेडी आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट यूनिवर्सिटी में आप, आप बोल सकते हैं दिया है, तो उनके साथ बात कीजिए, बोलिए उनको कि AICTE and ugc की तरफ से बोला जा रहा है कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, ओरिजिनल सिर्फ डॉक्यूमेंट नहीं, आप देख सकते हैं यहाँ पे एकेडमिक सर्टिफिकेट, मार्कशीट, कोई भी चीज़ कोई भी इंस्टीट्यूट अपने पास नहीं रख सकते। हाँ, इंफॉर्मेशन रख सकते हैं, सॉफ्ट कॉपी रख सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कलर प्रिंट आउट भी रख सकते हैं, पर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं रख सकते। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एक अपडेट था हर एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के लिए जो नया एडमिशन लेंगे पीजी के लिए या फिर यूजी के लिए, या फिर जो जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी यूनिवर्सिटी में है उनके लिए भी। तो वीडियो कैसा लगा डेफिनेटली कमेंट करके बताना, वीडियो अच्छा लगा तो कर देना लाइक एंड शेयर, और अगर इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको हर एक यूनिवर्सिटी अपडेट, हर एक educational update time to time मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते वीडियो का यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए।